Hello everyone, welcome to my channel Astro Mantra Be Positive. मैं हूँ रूबी कंग। हमारे लास्ट सीरीज में हमने Major Arcana के व्हील ऑफ फॉर्च्यून तक इंटरप्रिटेशन कवर किया था। आज हम नेक्स्ट स्टार्ट करेंगे। चलिए देखते हैं नेक्स्ट कार्ड Major Arcana का किस नंबर का कार्ड है और ये क्या कहता है। नेक्स्ट कार्ड है हमारा जस्टिस का कार्ड, जो कि Major Arcana का नंबर 11 का कार्ड है। देखिए यहाँ नंबर 11 लिखा है और यहाँ पर जस्टिस लिखा है। जस्टिस, जैसे कि आपको पता ही है कि जस्टिस का मतलब क्या होता है, मीन्स न्याय। न्याय की देवी हैं ये, और इन्होंने हाथ में तलवार पकड़ी हुई है और इधर हाथ में तराजू। तो न्याय की देवी कभी भी किसी के साथ अन्याय नहीं कर सकती। अपनी तलवार के साथ ये जो भी गलत चीजें हैं उनको काट कर फेंकती हैं और इंसान को न्याय दिलवाती हैं। तो अगर ये किसी की रीडिंग में स्पेशली कोर्ट कचहरी के, अम, केसेस के अंदर ये कार्ड आता है तो डेफिनेटली आपकी विजय होगी और आपको न्याय मिलेगा और आपके साथ अन्याय नहीं होगा। यहाँ पर अब अगर हम इनके कपड़ों की बात करें तो इन्होंने लाल रंग के कपड़े डाले हुए हैं। आ, माथे के ऊपर जो क्राउन है वो येलो कलर का है। यहाँ पर जो स्टॉल है ये ग्रीन कलर का नजर आ रहा है। यहाँ पर इनके, अ, स्क्वायर भी है। अ, स्क्वायर्स जब भी आता है तो ये, अ, भगवान की दया को, अ, सुझाता है और ये भी बताता है कि ये इंसान बुद्धि से काम लेने वाले हैं और इनका दिल बहुत साफ है। तो जस्टिस का कार्ड मतलब न्याय की देवी हमेशा एक कदम आगे होकर, एक बढ़ते हुए स्टेप में जो है किसी के लिए भी आगे होकर, अ, न्याय दिलवाने वाली और न्याय देने वाली होती हैं। ऐसा हमेशा इंसान, अ, कोई ना कोई स्टेप लेने के लिए तैयार रहता है। तो ऐसा इंसान कभी किसी के साथ गलत ना ही करता है और ना ही होने देता है। तो जब भी ये कार्ड रीडिंग में आता है तो हम इंसान को बोलते हैं कि आपके साथ पॉजिटिव वे में चीज़ें होंगी और आपको भी अब किसी के साथ गलत नहीं करना है, क्योंकि ये एक कार्मिक, अ, कार्ड भी है। अगर ये रीडिंग्स में आ जाए तो कहीं ना कहीं कार्मिक कनेक्शन भी होता है, मतलब आपके कर्मों का हिसाब किताब, इसका मतलब ये होता है। तो आपके कर्म जो बुरे कर्म हैं उसको काट पीट कर जो भी आपके हिस्से में आता है बैलेंस वे में आपको दिया जाता है। तो ये कार्मिक कार्ड भी है। आपको यहाँ पर इंसान को न्याय के बारे में बताना है और ये बताना है कि आपके साथ न्याय होगा और आपको भी सही तरीके से चीजों को करना है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट कार्ड क्या है। नेक्स्ट कार्ड है हमारा नंबर 12 का कार्ड। नंबर 12 मीन्स जुपिटर का कार्ड है ये। और हैंग्ड मैन, हैंग्ड मैन जो कि उल्टे लटके हुए हैं। यहाँ पर आपको नजर आ रहा होगा कि एक पेड़ के तने के ऊपर ऊपर यहाँ पर काफी सारे, अ, आपको पत्ते भी नजर आ रहे हैं।
तो जब भी हमें पत्ते नजर आते हैं ऊपर की तरफ, दैट मीन्स ये सेलिब्रेशन दिखाते हैं। सेलिब्रेशन तो है लेकिन बहुत ज्यादा कड़ी मेहनत के बाद। देखिए ये इंसान उल्टा लटका हुआ है, लेकिन यहाँ पर एक चीज ये है कि यहाँ पर कहीं भी हमें ब्लैक नजर, कलर नजर नहीं आ रहा। दैट मीन्स कि ये इंसान मेहनत करने वाला है, क्योंकि रेड कलर का इन्होंने ये डाला हुआ है यहाँ पर और येलो कलर के शूज हैं इनके। मीन्स ये इंसान सही तरीके से मेहनत कर रहा है, सही डायरेक्शन में मेहनत कर रहा है, लेकिन इनको सफलता तो मिलेगी लेकिन बहुत ज़्यादा मेहनत करने के बाद, एक तरह से तपस्या करने के बाद। आप समझ सकते हैं कि जिस तरह से ये उल्टे लटके हुए हैं, लेकिन यहाँ पर भगवान की दया भी इनके ऊपर है। मतलब इनको सफलता तो ज़रूर मिलेगी लेकिन काफ़ी ज़्यादा मेहनत करने के बाद, एक तरह से तपस्या इनको करनी होगी तब जाकर इनको सक्सेस मिलेगी। और यहाँ पर वो सेलिब्रेशन फिर ये इनकी लाइफ में ज़रूर आएगा। भगवान बृहस्पति की इनके ऊपर दया रहेगी। तो इनको आप ऐसा भी बोल सकते हैं, जो भी इंसान क्वेरेंट आपके पास आया है, तो कि आपको वीरवार के दिन भगवान बृहस्पति की अगर आप पूजा करेंगे तो आपको सक्सेस ज़रूर हासिल होगी। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट कार्ड की तरफ, देखते हैं। नेक्स्ट कार्ड है हमारा डेथ का कार्ड, जो कि Major Arcana का नंबर तेरह का कार्ड है। तेरह मतलब राहु का कार्ड है ये। राहु आपको पता ही है कि राहु जो है किसी की जिंदगी में कभी भी आ, ऐसा नहीं बोल सकते कि अच्छा नहीं लेकर के आते, अच्छा लेकर के आते हैं, लेकिन एक बार वो अपना विनाश रूप जरूर दिखाते हैं। विनाश जब आता है तो फिर सब चीजें खत्म हो जाती हैं। और ऐसा भी बोला जाता है कि विनाश काले विपरीत बुद्धि, कि जब विनाश का समय आता है तो विनाश के समय इंसानों की बुद्धि विपरीत दिशा में चलने लगती है और वो गलत चीजों में हाथ डाल लेते हैं। मीन्स उनको कहीं ना कहीं लॉस जरूर होता है। तो ये कार्ड भी इसी तरीके का कार्ड है जो कि आपको लॉस, लेकिन लॉस के बाद कुछ नया भी आपके जीवन में दिखा रहा है। डेथ का मतलब यहाँ पर मौत नहीं है, डेथ का मतलब है किन्हीं चीजों का खत्म हो जाना और उसके बाद एक नए सूरज का जन्म लेना। क्योंकि देखिए जब भी हम डेथ की बात करते हैं तो डेथ हमेशा खत्म होना नहीं होता, क्योंकि खत्म होने के बाद दोबारा से सर्कल जरूर चलता है, क्योंकि अगर सर्कल चलेगा नहीं तो ये सृष्टि किस तरह से चलेगी, आगे बढ़ेगी ही नहीं। इसी तरह से ये जो कार्ड है हमें यहाँ पर बताता है कि एक चीज को खत्म करके दूसरी चीज की शुरुआत के बारे में ये बता रहा है। और यहाँ पर हम देख रहे हैं कि एक इंसान जो कि वाइट घोड़े के ऊपर बैठा हुआ है और इसके सामने काफी सारे लोग नीचे मरे भी पड़े हैं और कुछ हाथ जोड़कर माफी भी मांग रहे हैं। और यहाँ पर ये जो आपको एक फ्लावर नजर आ रहा है, इसके चार आपको कोने भी नजर आ रहे हैं, ये आपकी फोर एनर्जीज को भी बताते हैं।
और ये कार्ड जो है इस तरह से हम बोल सकते हैं कि ये राहु का कार्ड है और राहु जब भी आता है तो कहीं ना कहीं चीज़ों को ख़त्म ज़रूर करता है। ख़त्म होने के बाद नई चीज़ों का, नई चीज़ों की शुरुआत होती है। तो ये भी सेम उसी चीज़ में ही है। और मैंने अपनी रीडिंग्स में बहुत बार देखा है कि जब भी ये रीडिंग में कार्ड आता है, अगर ये किसी रिलेशनशिप में आ गया है तो that means एक रिलेशन का ख़त्म होकर के दूसरे रिलेशनशिप में इंसान का चले जाना होता है। अगर कहीं बिजनेस में आ गया है तो जिन भी चीज़ों में बंदे ने इन्वेस्ट कर रखा है वहाँ पर उन चीज़ों का ख़त्म होकर के नई तरीके से शुरुआत होने को भी ये कार्ड दर्शाता है। तो डेथ यहाँ पर एक बारी एक चीज़ को ख़त्म करके दूसरी की शुरुआत होने को दिखा रहा है। तो चलिए अभी आगे बात करते हैं नेक्स्ट कार्ड की। और नेक्स्ट कार्ड है हमारा टेम्परेंस का कार्ड, जो कि Major Arcana का नंबर फोर्टीन का नंबर कार्ड है। फोर्टीन मतलब नंबर पाँच, बुध का कार्ड हो गया ये। बुध बुद्धि के मालिक हैं, तो ऐसे इंसानों की बुद्धि बहुत तेज होती है। अगर ये कार्ड आपकी रीडिंग में आता है that means इंसान बहुत बैलेंस्ड वे में दिमाग से काम करने वाला है। यहाँ पर देखते हैं एक इंसान को जिन्होंने कि वाइट कलर के कपड़े डाले हुए हैं। वाइट कलर मतलब ये इंसान सादगी से भरे हुए हैं, इनके मन में कोई भी छल कपट नहीं है और ये अच्छे दिल वाले, अच्छी आत्मा वाले इंसान हैं। यहाँ पर इनके ऊपर भगवान की पूरी कृपा है। यहाँ पर देखते हैं पीछे एक सूरज नजर आ रहा है जो कि प्रॉस्पेरिटी को दिखाता है और आने वाली नई अपॉर्चुनिटीज को भी बताता है। एक रास्ता जो कि पानी से निकलते हुए सूरज तक जा रहा है, मतलब इमोशंस से निकलकर प्रॉस्पेरिटी की तरफ, स्टेबिलिटी की तरफ, पीछे पहाड़ों में मतलब स्टेबिलिटी की तरफ जा रहा है। किसकी तर, किसकी वजह से जा रहा है? स्वच्छ और तेज बुद्धि के कारण। भगवान की जो यहाँ पर कृपा है, मेहर है, उसके कारण इस इंसान का दिमाग सही चल रहा है और ये चीज़ों को सही तरीके से बैलेंस कर पा रहा है। यहाँ पर देखते हैं पानी नजर आता है आपको। पानी में इस इंसान का एक पैर पानी के अंदर है और एक जमीन पर है। इसका मतलब है कि ये इंसान इमोशनल भी है, लेकिन साथ ही साथ ये स्टेबिलिटी की तरफ भी रहता है। मतलब कभी भी ये इंसान सिर्फ और सिर्फ इमोशंस में आकर कोई भी डिसीजन नहीं लेगा। ये बहुत चीज़ों को पहले बैलेंस तरीके से सोचेगा, उसके अगले पिछले परिणाम को सोचकर फिर ही कोई डिसीजन लेगा और वो डिसीजन बहुत सही डिसीजन होंगे जो कि उनकी लाइफ में प्रॉस्पेरिटी को बढ़ाएंगे। यहाँ पर जो प्लांट्स नजर आ रहे हैं, फ्लावर्स हैं उसके ऊपर, that means ये भी ज़िंदगी में अच्छे जो परिणाम हैं उनको दिखा रहा है, अच्छे डिसीजंस बैलेंस्ड वे में। देखिए यहाँ पर ये एक कप्स को दूसरे कप में पानी को बड़े अच्छे तरीके से डाल रहे हैं और बड़े बैलेंस तरीके से उसको डाल रहे हैं। That means कि ये इंसान जो भी है ये बहुत बैलेंस्ड वे में काम करता है, कभी भी एक वन साइडेड डिसीजन ये इंसान नहीं लेगा। तो जब भी ये कार्ड रीडिंग में आता है तो हम क्वेरेंट को बोलते हैं कि आपके लिए बहुत अच्छे सही टाइम से सही दिमाग से आपको डिसीजन लेना है किसी भी सिचुएशन के ऊपर, और वो आप ले लेंगे क्योंकि आपके अंदर उतनी स्टेबिलिटी है, उतनी पावर है, उतना दिमाग है कि आप सही दिशा में सही सोच पाएं। तो ये बहुत अच्छा कार्ड है, पॉजिटिव कार्ड है। येस नो वाली रीडिंग में इसमें हम हमेशा येस बोलते हैं। Let's move to our next card, that is the devil. Black card है पूरा और ये हमारे टैरो डेक का सबसे नेगेटिव कार्ड इसको बोला गया है। जैसे कि आपको डेविल नाम से ही शो हो रहा है, डेविल मतलब शैतान, और यहाँ पर इसको देखते हैं तो ये नंबर फिफ्टी नंबर का कार्ड है, मतलब सोलह नंबर का कार्ड आ गया ये। यहाँ पर देखते हैं तो एक आपको राक्षस नजर आ रहा है जिसने कि इन दोनों, एक पुरुष और एक महिला को कैद करके रखा हुआ है। तो ये इंसान नहीं है, ये शैतान है और इसका दिमाग बिल्कुल भी सही नहीं है। ये इंसान गलत डिसीजन लेता है, ये दूसरों को डोमिनेट करता है, ये दूसरों को पकड़कर और कंट्रोल करने की कोशिश करता है। ऐसे इंसान सही डिसीजंस नहीं ले, ले पाते। और अगर ये कार्ड आपकी रीडिंग में आता है तो आपको क्वेरेंट को सावधान होने के लिए बोलना है, क्योंकि ये ऊपरी जो चीज़ों को भी दर्शाता है, मतलब कोई नेगेटिव एनर्जी इस इंसान के साथ है जो कि इसकी चीज़ों को ख़राब करने की कोशिश करती है या करती है। तो ऐसे इंसान जो है उन चीज़ों से निकल नहीं पाते। ये ए, ए, किसी तरह की बुरी संगत को भी दिखाएगा, क्योंकि यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि एक दोनों के दोनों इंसान जो है, महिला और पुरुष, एक जंजीर से एक दूसरे से बंधे हुए हैं। मतलब वो चाह कर भी अपने अंदर की नेगेटिविटी को बाहर नहीं निकाल पा रहे। अगर हम माने तो ये राक्षस जो है उनके अंदर की नेगेटिविटी भी हो सकता है। तो कुछ नेगेटिविटी उनके अंदर की या उनके बाहर की जो उनके साथ हमेशा रहती है, वो उनके अंदर भी हो सकती है, दिमाग के अंदर, उनके बाहर भी हो सकती है, तो जो कि उनको कंट्रोल करती है और वो अपना दिमाग सही तरीके से यूज़ नहीं कर पाते और गलत डिसीजन लेते हैं, गलत चीज़ों में फंसे रहते हैं। ऐसा कार्ड अगर आपकी रीडिंग में आता है तो आपको अपने क्वेरेंट को सावधान होने के लिए बोलना है और उनको बोलना है कि जिस जो भी क्वेश्चन के लिए उन्होंने ये कार्ड निकाला है तो उसके लिए टोटल ना है, वो बिल्कुल आपके लिए सही नहीं है, उस डायरेक्शन में आपने बिल्कुल नहीं जाना, उन चीज़ों से आपको बिल्कुल परे रहना है। और अगर कोई सीवियर केसेस में अगर आप समझ पाते हैं कि नेगेटिव एनर्जी अगर आपके साथ है तो आपको उसको इलाज कराना होगा। तो जब तक आप उस चीज़ का इलाज नहीं करवाएंगे आप उन चीज़ों से बाहर नहीं आ पाएंगे। तो ये टैरो डेक का सबसे नेगेटिव कार्ड माना जाता है और ये किसी भी हाल में पॉजिटिव नहीं होता।
चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट हमारा टावर का कार्ड है। टावर का कार्ड है और ये नंबर सोलह का कार्ड है। सोलह मतलब सेवन सेवन मतलब केतु। ये भी बिल्कुल नेगेटिव कार्ड है। टावर यहाँ पर किस चीज़ को रिप्रेजेंट करता है? ये टावर डिपेंड करता है क्वेश्चन के हिसाब से हम इसको रीड करते हैं। अगर हम ऐसा देखा जाए कि ये एक इंसान को भी शो कर सकता है, एक ह्यूमन बीइंग को शो करता है और यहाँ पर इसके ऊपर जो आपको यहाँ पर कड़कती हुई बिजली नज़र आ रही है, जो कि यहाँ पर अंदर जाकर के सब कुछ तबाह कर रही है, that means किसी तरीके की नेगेटिव <clears throat> सोच जब इंसान के अंदर, दिमाग के अंदर आए तो वो सब कुछ तहस नहस कर देगी। तो उससे क्या होगा, उसके अंदर के जितने भी अच्छे गुण हैं, अच्छे गुण वो सब निकल जाएँगे, वो सब गिर जाएँगे और वो इंसान तबाही की तरफ चला जाएगा। तो ये भी बहुत नेगेटिव कार्ड है, ये किसी भी हाल में पॉजिटिव इसको नहीं माना जाता। तो ये जब भी रीडिंग में आता है, ये अलग-अलग रीडिंग्स में अलग-अलग आंसर्स को शो करता है। अगर ये बिजनेस के लिए आया है तो आप क्वेरेंट को बोलेंगे कि इस बिजनेस में आपको टोटली लॉस होगा, तो बेटर है कि आप इन चीज़ों से जल्दी से जल्दी इसको कवर अप करके उससे बाहर निकल जाइए। अगर किसी भी रिलेशनशिप में आता है तो वो रिलेशनशिप भी टोटली उनके लिए सही नहीं है और वो रिलेशन टूट जाएगा, क्योंकि उस रिलेशन में कुछ भी पॉजिटिव चीज़ें उनके साथ नहीं है, कहीं ना कहीं से नेगेटिविटी उनके अंदर जा रही है और वो रिलेशंस को और वो चीज़ों को तहस नहस कर रही है। तो टावर हमेशा डिस्ट्रक्शन को दिखाता है, कुछ भी इसके अंदर पॉजिटिव नहीं है, तो इसको आप हमेशा नेगेटिव वे में ही लेंगे। Move to our next card, that is uh, the star. After two negative cards, uh, we get one more positive card, that is the star. Number 17 का कार्ड है ये। सेवनटीन मतलब शनि का कार्ड। शनि बेशक शनि शनि चीज़ों को लाइफ में देते हैं, लेकिन जब भी देते हैं तो बहुत बैलेंस तरीके से देते हैं और बहुत अच्छे तरीके से देते हैं। और वो कब देते हैं? जब आप पूरे के पूरे ऑनेस्ट होकर, बिल्कुल बिना किसी ऊपर से किसी भी तरीके की जो दिखावा है उसको आपने नहीं पहना हुआ, किसी भी तरीके के झूठ को आपने नहीं पहना हुआ, आप बिल्कुल न्यूड हैं। न्यूड मतलब ऑनेस्ट हैं अपने काम के प्रति, लोगों के प्रति। अगर आप ऐसे हैं तो आपको भगवान की जो है पूरी की पूरी विशेष आपके साथ हैं और आपको ये जो सेवन स्टार्स हैं आपकी लाइफ में, सेवन पॉजिटिविटीज जो लाइफ में होती हैं किसी भी इंसान की लाइफ में, सात पॉजिटिव चीजें आपके सेवन चक्र भी पॉजिटिव रहेंगे तभी आपकी लाइफ में पॉजिटिविटी आएगी। तो देखिए यहाँ पर हम क्या देख रहे हैं कि एक स्त्री को दिखाया गया है जिसके तन पर कोई भी कपड़ा नहीं है और वो बहुत बैलेंस तरीके से यहाँ से पानी इसके अंदर गिरा रही है, पानी भरकर सेम उसमें भी गिरा रही है और एक एक बाहर गिरा रही है। That means कि ये इंसान बेशक इमोशनल है, लेकिन फिर भी ये धरती पर और ये पानी के अंदर बिल्कुल बराबर तरीके से है और ये चीज़ों को बैलेंस करके दिखा रहा है, दिखाता है। और किसी भी तरीके का छल कपट इस इंसान के अंदर नहीं है क्योंकि ये टोटली न्यूड है। तो ऐसे इंसान अगर आपकी रीडिंग में ये कार्ड आता है तो ऐसे इंसान को बोला जाता है कि ये जिसके लिए भी आपने ये कार्ड निकाला है वो आपकी लाइफ में बहुत अच्छे रहेंगे, वो आपको बहुत फ़ायदा देंगे, उनके मन में किसी भी तरह का कपट नहीं है, उनके ऊपर भगवान की पूरी दया है और उनके सेवन चक्र बिल्कुल एक्टिव तरीके से, सही तरीके से काम कर रहे हैं और वो इंसान अपनी लाइफ में पॉजिटिविटी को एंजॉय करते हैं और पॉजिटिविटी के साथ ही लाइफ में चलते हैं। तो ये बहुत ही पॉजिटिव कार्ड है। तो जब भी ये रीडिंग में आता है हम यस बोलते हैं और सही तरीके से जो है पॉजिटिव वे में आंसर दिया जाता है इसका। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट कार्ड है हमारा द मून और ये हमारा एटीन नंबर का कार्ड है। मीन्स आपका नाइन नंबर हो गया। मंगल मंगल का कार्ड है बिल्कुल। इस इंसान के अंदर जो है एनर्जी तो रहती है लेकिन ये इंसान डिप्रेसिव मोड में रहता है क्योंकि द मून मून हमेशा इमोशंस को दिखाता है। जबकि जब भी आपकी रीडिंग्स में कहीं पर भी मून आ जाए, चाहे वो यहाँ पर मून आ जाए या मून बना हुआ नजर आ जाए, तो मून के जो कार्ड्स हैं वो हमेशा इमोशंस को दिखाते हैं। ऐसे इंसान अपने इमोशंस के कारण ही डिप्रेसिव मूड में रहते हैं। तो आप देख रहे होंगे कि चंद्रमा के अंदर ये जो चेहरा नजर आ रहा है ये थोड़ा सा डिप्रेसिव दिखा रहे हैं। मीन्स ऐसा इंसान अपने थॉट प्रोसेस के कारण डिप्रेसिव मूड में रहता है। यहाँ पर दो टावर्स हैं जो कि स्टेबिलिटी हैं और अगर हम देखें तो यहाँ पर आपको पानी नजर आ रहा है। पानी में से एक आपको केकड़ा बाहर निकलकर बाहर की तरफ आ रहा है और यहाँ पर एक भेड़िया और एक कुत्ता जो कि मुंह ऊपर को उठा करके भौंक रहे हैं। अब मुंह ऊपर को उठाना, चंद्रमा की तरफ मुंह ऊपर को उठा रहे हैं, मतलब ये इंसान के ईगो को दिखा रहे हैं। तो जब भी किसी इंसान की ईगो होती है तो ईगो कभी भी सेटिस्फाइड नहीं होती, तो ईगो कभी भी सेटिस्फाइड नहीं होती, इसलिए वो इंसान डिप्रेसिव रहता है। तो आपने देखा होगा कि जो भी लोग बहुत ज़्यादा ईगोइस्टिक होते हैं वो कभी भी खुश नहीं होते। वो खुश क्यों नहीं होते? क्योंकि उनकी ईगो सेटिस्फाइड ही नहीं होती। जब तक उनके, और हर चीज़ में ईगो कभी भी सेटिस्फाइड नहीं होगी। आ, एक चीज़ में अगर आप ईगो सेटिस्फाइड कर लेंगे तो कहीं दूसरी जगह में फंस जाएंगे। तो ये इंसान अंदर से हमेशा उदास रहते हैं और इनकी लाइफ में किसी ना किसी चीज़ की कमी रहती है। क्यों? क्योंकि इनका मुंह ऊपर की तरफ रहता है, इनके अंदर ईगो रहती है। और इन लोगों के काम जो है हमेशा तीसरे इंसान के कारण खराब होते हैं। क्यों? क्योंकि ये ऐसे इंसान जो हैं हमेशा अपनी ईगो में रहने के कारण अपनी चीज़ों को खो देते हैं और तीसरे इंसान के कारण इनकी चीज़ें खराब होती हैं। क्यों? क्योंकि जिसके अंदर ईगो होगी उसको कोई भी सहन नहीं कर पाता। तो जहाँ पर भी कोई सहन नहीं कर पाएगा तो वो इंसान या तो डर के कारण आपका काम करेंगे या फिर वो डर के कारण नहीं करेंगे। तो ये आपके अंदर के जो है एक चीज़ों को खराब करने वाली जो ये एनर्जी है, ये हमेशा आपके आसपास रहती है। तो ऐसे इंसान हमेशा अपनी चीज़ों को खो देते हैं और डिप्रेसिव मूड में रहते हैं क्योंकि कोई ना कोई जो चीज़ उनको खराब करने के लिए उनके आसपास रहती है। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि आपको कोई हरियाली नज़र नहीं आ रही है, यहाँ पे आपको बंजर पत्थर पड़े हुए नज़र आ रहे हैं। तो ऐसे इंसान की लाइफ में पीछे आपको कोई सन भी नज़र नहीं आ रहा है। तो ये एक मतलब डिप्रेशन का कार्ड है, इसको हम पॉजिटिव नहीं बोलते हैं। अब टोटली इसके अंदर ब्लैक कलर भी नहीं है तो हम इसको टोटली नेगेटिव भी नहीं बोलेंगे। क्यों? क्योंकि बेशक यहाँ पे ये डिप्रेसिव मूड में है, लेकिन यहाँ पर फिर भी इसके आसपास कुछ किरणें बाहर की तरफ जा रही हैं। तो इनको क्या सजेस्ट किया जाता है कि अगर आप अपने अंदर के जो अहंकार है उसको साइड में रखेंगे तो आपके जो आसपास की चीजें हैं वो थोड़े से पॉजिटिव वे में काम करने लगेंगी, तो आपकी लाइफ में कुछ रास्ता जो है वो बन सकता है, कुछ जो है अच्छा होने के लिए। अदरवाइज वो आपकी लाइफ में नहीं बनेगा और आपकी चीजें हमेशा खराब होती रहेंगी। तो ये नेगेटिव और पॉजिटिव दोनों तरीके से देखा जाता है, डिपेंड करता है रीडिंग के ऊपर। अभी जो हमारा नेक्स्ट कार्ड है वो टोटली पॉजिटिव कार्ड है, द सन का कार्ड। सन मीन्स आपकी सक्सेस, आपकी प्रॉस्पेरिटी। और ये नाइनटीन नंबर का कार्ड है। नाइनटीन मतलब टेन, टेन अगेन वन हो जाता है, वन मीन्स सन। तो इनकी लाइफ के अंदर इनके काम जो हैं, जिस भी क्वेरेंट ने ये कोई भी क्वेश्चन पूछा है उनके काम एकदम से हो जाएंगे, किसी भी चीज़ की कमी नहीं रहेगी। अब यहाँ पर इस कार्ड की अगर हम थोड़े से कलर्स को देखें तो सन है जो कि पूरी तरह से ब्राइट है और यहाँ पर जो फ्लावर्स हैं वो भी पूरे खिले हुए हैं, कोई भी फूल मुरझाया नहीं हुआ। यहाँ पर बच्चा है वो भी पूरा खिला हुआ है और यहाँ पे जो एक आपको क्लॉथ नजर आ रहा है वो भी पूरा लहरा रहा है। मीन्स हर तरह से हर चीज खिली हुई नजर आ रही है। That means हर तरफ से प्रॉस्पेरिटी। अब कुछ चीजों में इस कार्ड को हम ऐसा भी बोल सकते हैं कि ये इंसान अगर किसी भी क्वेश्चन के लिए आपके पास आया तो आप ऐसा बोल सकते हैं कि आपकी लाइफ में कोई बच्चा, कोई बॉय, कोई लड़का जिसकी मदद से आपका कोई काम हो सकता है तो आप, आप उनकी मदद लीजिए, या फिर ये आपकी लाइफ में किसी बच्चे के आने को भी दर्शा सकते हैं, या फिर किसी मेल पर्सन, यंग मेल जो कि मतलब छोटा बच्चा हो, मीन्स अठारह साल से नीचे नीचे का कोई भी अगर छोटा बच्चा है तो उसकी मदद से इनका कोई काम हो सकता है, ऐसा हम बोल सकते हैं। तो टोटली पॉजिटिव कार्ड है, किसी भी तरीके से कुछ भी हमें यहाँ पे उलझा हुआ नजर नहीं आ रहा।
नेक्स्ट कार्ड इज जजमेंट, जो कि ट्वेंटी नंबर का कार्ड है। ट्वेंटी अगेन मून आ गया। तो मून जब भी आता है तो थोड़ा सा डिप्रेसिव चीज़ें बताता ही है, क्योंकि मून की नेचर है कि वो हमेशा uh, जो है थोड़ा सा दिमागी तौर से संतुलन में समटाइम्स वो लोग रहते हैं और समटाइम्स वो नहीं रहते। तो दिमाग की हलचल हमेशा इनके लोगों के चलती रहती है। अब ये जो कार्ड है ये हाफ आपका पॉजिटिव में जाता है और हाफ नेगेटिव में जाता है। टोटली नेगेटिव में नहीं बोल सकते इसको, क्योंकि यहाँ पर पूरे आप देख रहे हैं यहाँ पर एक बादलों से एक इंसान आपको निकलकर कुछ बजाता हुआ नजर आ रहा है। मीन्स वो कुछ अनाउंसमेंट कर रहा है लोगों के लिए, और वो अनाउंसमेंट क्या है, वो आपके कर्मों के अनाउंसमेंट है। मीन्स यहाँ पर हाफ इसको नेगेटिव ऐसा बोल सकते हैं कि आप, आपको ये जो नज़र आ रहे हैं इंसान, ये ऊपर भगवान की तरफ हाथ करके कुछ प्रेयर्स कर रहे हैं, कुछ हाथ से माफ़ी मांगने की कोशिश कर रहे हैं, ये अपने कर्मों को बख्शवाने के लिए ऊपर हाथ उठाकर क्षमा याचना कर रहे हैं। तो मीन्स जब भी ये कार्ड आपकी रीडिंग में आता है तो हम ऐसा बोल सकते हैं कि आपने एनालाइज करना है कि आपने अपने पास्ट में किसके साथ कुछ भी गलत किया है। पहले तो उन चीज़ों को सही कीजिए, भगवान से माफ़ी मांगिए और उन चीज़ों को, अपने कर्मों को निकाल निकालिए बाहर। अब ये जो कब्र में से चीज़ें बाहर निकल रही हैं, दैट मीन्स ये मरे हुए मुर्दे बाहर आने का मतलब ये है कि आपके पिछले जो कर्म जो दब चुके थे वो दोबारा से जिंदा हो हो रहे हैं। मतलब वो आपकी लाइफ में जो है आपको अच्छे ये बुरे उसी हिसाब से आपको रिजल्ट देंगे। तो ये जजमेंट का टाइम है, ये क्षमा याचना का टाइम है। बेटर है कि आप अपनी चीज़ों के लिए भगवान से क्षमा मांगे, अपने पास्ट को दोहराएं, अपने पीछे नजर मारिए और देखिए कि आपने किसके साथ क्या गलत किया। तो अगर आपने किसी के साथ कुछ गलत किया है तो आप कभी भी ये कोशिश मत कीजिए कि भगवान आपके साथ कुछ अच्छा करेंगे। ये भगवान की तरफ से जजमेंट का टाइम है और भगवान यहाँ ऐलान कर रहे हैं कि अपने पापों के लिए क्षमा मांगने का टाइम है। अगर तो क्षमा मांगेंगे तो बख्श दिए जाएंगे, अगर नहीं मांगेंगे तो फिर आप उसी कब्र में दोबारा चले जाएंगे और आपके पास्ट कर्मा आपके साथ रहेंगे, तो आपकी लाइफ में कुछ अच्छा नहीं होगा। अगर माफ़ी दे देते हैं, अगर भगवान माफ़ी दे देते हैं और ये जो फ्लैग है आपको विंग्स के तौर पे आपको मिल जाता है, तो आपकी लाइफ में कुछ चीज़ें अच्छे होने का समय आ जाएगा। तो यहाँ पर जब भी ये कार्ड आपकी रीडिंग में आता है तो आपको क्वेरेंट को बताना है कि this is the right way, this is the time when you have to seek apologies from God. तो आपको माफ़ी मांगनी है, माफ़ी मांगिए। अगर किसी इंसान को आपने किसी के साथ गलत किया तो उनसे माफ़ी मांगिए और अपने कर्मों को, बंधन को यहाँ पर ख़त्म कीजिए। तो ये पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों तरीके का ही कार्ड है, डिपेंड ऑन द क्वेश्चन कि हमें किस तरह की इंटरप्रिटेशन देनी है।
चलिए अभी चलते हैं हमारे लास्ट कार्ड की तरफ, जो कि है हमारा द वर्ल्ड का कार्ड। ये हमारे टैरो डेक का सबसे Major Arcana का सबसे लास्ट कार्ड है द वर्ल्ड, और ये हमारा इक्कीस नंबर का कार्ड है। और देखिए यहाँ पर जो हमारी यात्रा थी, जो कि आपने देखा होगा कि फूल से जो यात्रा स्टार्ट हुई थी, अगर मैं यहाँ पर कार्ड निकाल के भी दिखा देती हूँ आपको, ये रही। तो जो फूल था, एक बारी मैं यहाँ पर आपको सारे कार्ड्स को बिछाती हूँ तो थोड़ा सा दिखाती हूँ कि किस तरह से ये पूरा चक्र चला। यहाँ पर हम इसकी बात करेंगे तो यहाँ पर इनको लगाते हैं थोड़ा सा। और इसी तरह ये हमारे बाकी के कार्ड हैं, ये आप इनको खोल के दे सक, देख सकते हैं। तो हमने देखा था कि यहाँ पर जो फूल था उसने अपनी यात्रा स्टार्ट करी थी, और उसने यात्रा स्टार्ट करने के बाद उसने अपनी लाइफ में आ, कैसे यहाँ पर जो मैजिशियन के रूप पर बताया गया कि एक इंसान जब पैदा होता है बच्चा, तो वो एकदम फूल टाइप ही होता है, उसको कुछ ज्ञान नहीं होता। तो जैसे जैसे वो अपने लाइफ में आगे बढ़ता है तो वो हर तरह से जो है उस चीज़ों को सक्सेस हासिल करता है। यहाँ पर कप्स, पेंटिकल्स और सब कुछ वो हासिल करता है लाइफ में, कुछ ज्ञान हासिल करता है तो वहाँ पर उसके अच्छे और जो दिमाग में कई तरह के थॉट्स भी चलते हैं, इसको दिखाते हैं। साथ में उसके बाद प्रोस्पेरिटी की तरफ जाता है, लव रिलेशंस में जाता है, लाइफ में मेहनत करता है, दूसरों की हेल्प लेता है और दूसरों को हेल्प देता भी है, अपनी लाइफ में आगे बढ़ता है, पूरी मेहनत करता है, बहुत नेगेटिव भी रहता है। तो कई बारी यहाँ पर व्हील ऑफ फॉर्च्यून और जो है आपका वर्ल्ड का कार्ड ऑलमोस्ट एक जैसे ही है, इनकी इंटरप्रिटेशन मैं अभी आपको बताती हूँ। तो कैसे इसको पूरे हर तरह से जुगाड़ करके अपनी लाइफ में सक्सेस को हासिल करना होता है। बाद में आपके कर्मों के हिसाब किताब के हिसाब से यहाँ पर आपके साथ जस्टिस भी होता है, कुछ रिलेशंस को आप ख़त्म भी करते हैं, लाइफ में कुछ नेगेटिव चीज़ों में भी आप पड़ते हैं, आपको कुछ बहुत सारे ऑब्स्टेकल्स का भी सामना करना पड़ता है। तो बैलेंस भी दिखाते हैं आपकी लाइफ के अंदर, और एंड में यहाँ पर जाकर के बोलते हैं कि भगवान से क्षमा मांग लो भैया, टाइम आने वाला है जाने का, तो भगवान से क्षमा मांग लो। तो कहने का मतलब ये है कि यहाँ पर फूल की यात्रा स्टार्ट होते हुए ये सभी इन सब चीजों से निकलते हुए निकलते हुए निकलते हुए वो पूरे यहाँ तक वर्ल्ड तक पहुंच गया है। मीन्स वर्ड तक पहुँच गया का मतलब है कि एक इंसान की यात्रा जो शुरू हुई वो यहाँ से शुरू होकर के पूरे के पूरे लाइफ का सर्कल जो है फिर वहीं पर वो आके खत्म हो जाता है। मतलब जन्म से लेकर जब इंसान पैदा होता है बिल्कुल स्वच्छ पैदा होता है, उसके मन में किसी भी तरह का कपट नहीं होता, किसी भी तरह का उसके अंदर कोई छल कपट, कोई झूठ फरेब कुछ नहीं होता। लेकिन ये जो कपड़ा लटक रहा है इसके साथ, ये कपड़ा इसके कर्मों का बंधन है। ये कर्म बंधन साथ में लेके पैदा होता है इंसान और उसके पास, लेकिन भगवान ने उसको हाथ में दो वैंड्स दी हैं। मतलब भगवान ने इसको इतनी शक्ति दी है, बौद्धिक तौर पर शक्ति दी है और इसको फिजिकल शक्ति दी है कि ये अपने सोच से, अपने कर्मों के हिसाब से अपने कर्मों को सेट कर लेगा और इसकी जो लाइफ की जो पूरी जर्नी है वो कंप्लीट हो जाएगी। इस कार्ड को इस तरह से पढ़ते हैं कि एक इंसान बच्चा जब पैदा होता है तो उस उस जो ये जो चेन दिखा रहे हैं, ये चेन से निकल नहीं पाता, मतलब वो वो चेन में बंधा ही रहेगा। पैदा होगा, कर्मों को साथ में लेकर आएगा, कर्म बंधन से बंधा रहेगा, लेकिन हाथ में भगवान की तरफ से कुछ चीजें, कुछ सौगात रहेगी उसके, जिससे कि वो अपनी चीजों को हासिल करेगा। चाहे तो आप ऐसा बोल लो कि बौद्धिक क्षमता को हासिल करेगा, अपनी पावर को हासिल करेगा, लेकिन उसके अंदर कुछ नेगेटिव नेगेटिविटी भी रहती है, तो वो भी उसको हासिल करता ही है हर इंसान, और यहाँ पर वो कुछ अच्छी चीजों को भी हासिल करेगा। तो ये जो चीजें हैं, ये कर्म बंधन से वो कोई भी इंसान निकल नहीं पाता। तो ये वर्ड जो है ये आपकी लाइफ की कंप्लीशन को दिखाता है। तो देखा जाए तो ये एक पॉजिटिव कार्ड है। मतलब कहने का मतलब कि एक इंसान जन्म से लेकर एंड तक एक सर्कल को कंप्लीट करके अगेन दोबारा से एक सर्कल में बंध जाएगा। तो मतलब एक जर्नी को कंप्लीट करके दूसरी जर्नी के लिए वो फिर से तैयार हो जाएगा। तो ये पॉजिटिव कार्ड होता है। इसको हम ऐसा बोल सकते हैं कि आपकी लाइफ की जर्नी, मतलब जो भी क्वेरेंट का क्वेश्चन है उसके हिसाब से हम उसको बोलेंगे। लाइक अगर उसने बोला कि किसी भी अगर वो रिलेशनशिप के लिए आया है तो आप उसको बोल सकते हैं कि this is the completion of your relationship, मतलब this is the best that you have got. आप आपने जो अब पाया है वो आपकी लाइफ का सर्वश्रेष्ठ चीज है। अगर कोई अगर कोई भी क्वेरेंट किसी और क्वेश्चन के साथ आता है, अगर वो बिजनेस को लेकर आता है, तो आप बोल सकते हैं कि this is the best business that you are doing right now. तो आपको यहाँ पर अपनी सही तरीके से चीजों को, अपनी बुद्धि को सही तरीके से यूज करना है, अपनी पावर को सही तरीके से यूज करना है। अगर आपके अंदर कुछ नेगेटिविटी है तो उसको आपको साइड में ही रहने देना है। तो ये जो बिजनेस है ये आपका बिल्कुल सही सही टाइम है बिजनेस को ग्रो करने का, चीज़ों को करने का, लेकिन उसको सही तरीकों से कीजिए।
अगेन उस बंधन में मत पड़ जाइए, मतलब कुछ भी गलत चीज़ों आपको नहीं करनी है। तो भगवान ने जो आपको सही चीज़ बख्शी है, ये जो पावर हाथ में आपको दी है, आपको उसी के हिसाब से सही चीज़ों को करना है लाइफ में। अगेन इस इस बंधन में आपको नहीं पड़ना। तो आपको इस तरह से बोल सकते हैं कि क्वेश्चन के लिए स्पेशली कि this is the best thing you have got, this is the completion what you are seeking. So यहीं पर यही आपकी लाइफ का सबसे बेस्ट चीज है। अगर उसके अंदर कुछ गलत हो रहा है या गलत चल रहा है तो उसको ठीक कीजिए, बट इससे बाहर मत जाइए। So friends, I think uh, that you have liked this video and I hope the contents are useful for you. And अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ uh, इस वीडियो को शेयर कर दीजिए और लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कर लीजिए मेरे चैनल को। Thank you for watching Astro Mantra. Be positive.